दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे Kangana Ranaut की 10 लगातार फ्लॉप होने वाली फिल्मों की लिस्ट के बारे में, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अभिनेत्री Kangana Ranaut की फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में नंबर एक पर आती है फिल्म तेजस, जो एक सरकारी प्रोपेगेंडा फिल्म थी। यह फिल्म 27 अक्टूबर 2023 को रिलीज हुई थी और इसका बजट 60 करोड़ रुपए था। फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 6 करोड़ 20 लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 7 करोड़ 30 लाख रुपए है। यह फिल्म ओवरसीज में मात्र 75 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। दोस्तों, विश्वभर में इस फिल्म ने कुल 8 करोड़ 5 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, टाइम्स ऑफ इंडिया खबर के मुताबिक इस फिल्म से निर्माता को 50 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था। इस लिस्ट में नंबर दो पर आती है फिल्म धाकड़। यह फिल्म 20 मई 2022 को रिलीज हुई थी और इसका बजट पचासी करोड़ रुपए था। फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन दो करोड़ बीस लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन दो करोड़ अट्ठावन लाख रुपए है। यह फिल्म ओवरसीज में मात्र पचासी लाख रुपए का कलेक्शन किया था। वहीं इस फिल्म ने विश्वभर में कुल तीन करोड़ सतहत्तर लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, बॉलीवुड हंगामा रिपोर्ट के मुताबिक इस फिल्म से निर्माता को अठहत्तर करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था। इस लिस्ट में नंबर तीन पर आती है फिल्म थलाइवी। यह फिल्म 10 सितंबर 2021 को रिलीज हुई थी और इसका बजट 100 करोड़ रुपए था। फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन सात करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन आठ करोड़ पचास लाख रुपए है। यह फिल्म विश्वभर में कुल आठ करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, 100 करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुल 8 करोड़ 50 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। इस लिस्ट में नंबर चार पर आती है फिल्म पंगा। यह फिल्म 24 जनवरी 2020 को रिलीज हुई थी और इसका बजट उनचास करोड़ रुपए था। फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 27 करोड़ चौंतीस लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 32 करोड़ 50 लाख रुपए है। वहीं इस फिल्म ने विश्वभर में कुल 40 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। दोस्तों, उनचास करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुल 40 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। इस लिस्ट में नंबर पाँच पर आती है फिल्म जजमेंटल है क्या। यह फिल्म 26 जुलाई 2019 को रिलीज हुई थी। फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 34 करोड़ 45 लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 41 करोड़ 10 लाख रुपए है। वहीं इस फिल्म ने विश्वभर में कुल उनचास करोड़ 50 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। दोस्तों, 32 करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुल उनचास करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था।
इस लिस्ट में नंबर छह पर आती है फिल्म सिमरन। यह फिल्म 15 सितंबर 2017 को रिलीज हुई थी। फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 19 करोड़ 18 लाख रुपए है। वहीं इस फिल्म ने विश्व भर में कुल 26 करोड़ 30 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। दोस्तों 28 करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुल 26 करोड़ 30 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। दोस्तों अभिनेत्री Kangana ranaut की फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में नंबर सात पर आती है फिल्म रंगून। यह फिल्म 24 फरवरी 2017 को रिलीज हुई थी। फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 28 करोड़ बयासी लाख रुपए है। वहीं इस फिल्म ने विश्व भर में कुल 40 करोड़ 50 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों 80 करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुल 40 करोड़ 50 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। दोस्तों अभिनेत्री Kangana ranaut की फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में नंबर आठ पर आती है फिल्म कट्टी बत्ती। यह फिल्म 18 सितंबर 2015 को रिलीज हुई थी और इसका बजट 34 करोड़ रुपए था। फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 24 करोड़ सत्तावन लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 33 करोड़ 17 लाख रुपए है। यह फिल्म विश्व भर में कुल 42 करोड़ 70 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। दोस्तों अभिनेत्री Kangana ranaut की फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में नंबर नौ पर आती है film I love new year. यह फिल्म 10 जुलाई 2015 को रिलीज हुई थी और इसका बजट 16 करोड़ रुपए था। फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन एक करोड़ बासठ लाख रुपए है। यह फिल्म विश्व भर में कुल एक करोड़ बासठ लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों 16 करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुल एक करोड़ बासठ लाख रुपए का कलेक्शन किया था। दोस्तों अभिनेत्री Kangana ranaut की फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में नंबर 10 पर आती है फिल्म उंगली। यह फिल्म 28 नवंबर 2014 को रिलीज हुई थी और इसका बजट 35 करोड़ रुपए था। फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन 19 करोड़ 31 लाख रुपए है। उसके साथ ही फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 26 करोड़ 7 लाख रुपए है। यह फिल्म विश्व भर में इस फिल्म ने कुल 29 करोड़ पचानवे लाख रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों 35 करोड़ रुपए में बनी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुल 29 करोड़ पंचानवे लाख रुपए का कलेक्शन किया था। दोस्तों ये रही अभिनेत्री Kangana ranaut की लगातार 10 फ्लॉप और डिजास्टर फिल्मों की लिस्ट। आपने इनमें से कौन सी फिल्म आपने देखी है और कैसा लगा आपको? कृपया कमेंट्स में अपनी राय साझा करें और वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आपका कोई सुझाव हो तो वीडियो पर कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं।